हेलो डियर फ्रेंड्स, तो आज हम LifeCare4u में बात करने वाले हैं नसों के ऊपर अगर चोट लग जाए तो उसके अंदर क्या सिचुएशन होती है, रिकवरी के चांसेस कितने होते हैं। अगर कोई नस दब जाए, कट जाए या नस की वजह से कोई रिस्ट ड्रॉप हो जाए, फुट ड्रॉप हो जाए, तो किस प्रकार से इस इंजरी को समझना चाहिए। पहली बात तो बहुत सारे लोगों के मन में ये भ्रांति होती है कि नस जो होती है वो खून की नली वाली नस कटने से हो रहा है। जो खून की नली दो तरीके की होती है, एक जो हार्ट से ब्लड लेके जाती है जिसको आर्टरी बोलते हैं, दूसरा जो वापस हार्ट में ब्लड लेके आती है उसको वेन बोलते हैं। हम यहाँ बात कर रहे हैं उस नस की जो सूचनाओं को ले जाती है, ब्रेन से, स्पाइनल कॉर्ड से, जो शरीर के अलग-अलग ऑर्गन्स को, अलग-अलग हाथ और पाँव को सूचनाएं ले जाने वाली जो नस होती है उसको हम बोलते हैं नर्व इंजरी, या उस पर लगने वाली चोट को बोलते हैं नर्व पे होने वाली इंजरी। ये चोट किसी भी प्रकार से हो सकती है, या तो किसी चोट लगने से, एक्सीडेंट होने से, पेनिट्रेटिंग इंजरीज की वजह से, किसी शार्प ऑब्जेक्ट से कटने की वजह से, किसी सर्जिकल प्रोसीजर की वजह से, किसी फ्रैक्चर की वजह से, या उस नस के ऊपर अगर दबाव पड़ता है, जैसे कि जो डिस्क के पेन होते हैं, डिस्क डिजीज़ होती हैं, उनके अंदर नसों पे दबाव पड़ता है, या जैसे कार्पल टनल इंजरी होती है, यहाँ पर एक नस जा रही होती है जिस पे दबाव पड़ता है, तो कई बार देखा होगा कि आप पैर के ऊपर पैर रख के बैठ जाते हैं और पैर सो जाता है। तो ये कंप्रेशन टाइप की कंडीशन है, क्योंकि वो थोड़ी देर के लिए पैर के ऊपर पैर रख के बैठे हैं तो थोड़ा चलने पे वो इंजरी ठीक हो जाती है, वो कंडीशन ठीक हो जाती है। बट अगर लंबे समय तक सोचिए, इमेजिन करिए कि कोई पैर पे पैर रख के भूल जाए, तो वो जो डेफिशिएंसी आएगी, सुनपन आएगा, वो लंबे समय तक रहेगा। ये नहीं कि थोड़ा सा आप चले और वो ठीक हो गया। अब इसके बाद नस को थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है, तभी ये बात समझी जा सकती है, ये जानकारी मिल सकती है कि हमारी जो इंजरी है वो कितनी गंभीर है। थोड़ी सी इसमें टेक्निकल बातें हैं, बट अगर उसको समझने की कोशिश करेंगे तो हमें ये बात पता चल जाएगी कि किस प्रकार की इंजरी है। तो ऐसा मान के चलिए कि ये एक नर्व है जो पूरी एक नर्व जा रही है, उस नर्व के ऊपर जो ये वाला हिस्सा है ये सबसे बाहरी कवरिंग है। इस कवरिंग को हम बोलते हैं एपीन्यूरियम। तो हम चित्रों के द्वारा, डायग्राम्स के द्वारा भी देख सकते हैं कि एपीन्यूरियम सबसे बाहर की जो कवरिंग होती है उसको बोलते हैं। ये पूरी की पूरी नस के ऊपर की कवरिंग है। फिर इस नस के अंदर बहुत सारे बंडल्स होते हैं जो बहुत छोटी-छोटी नर्व के फाइबर्स को लेके जाते हैं। तो उन बंडल्स के ऊपर जो कवरिंग होती है उसको हम बोलते हैं पेरिन्यूरियम, और उस बंडल का नाम होता है फेसिकल्स। तो इस फेसिकल के अंदर बहुत छोटे-छोटे नर्व के फाइबर्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं एक्सॉन। अब ये सबसे छोटी स्ट्रक्चर है जो कि सूचनाओं को ला रही है और ले जा रही है, और इस छोटी सी नर्व के ऊपर जो कवरिंग होती है उसको बोलते हैं एंडोन्यूरियम।
अब ये जो नस होती है यही सारे के सारे सिग्नल्स लाने ले जाने का काम करती है, यानी सबसे छोटी यूनिट जो है जो सूचनाओं को ला रही है और ले जा रही है उसको बोलते हैं हम एक्सॉन। ये एक्सॉन जो होते हैं इनके ऊपर भी दो तरीके के फाइबर्स होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जिन पे भी एक स्पेशल तरीके की कवरिंग होती है जो बहुत तेज सूचनाओं को ले जाती है। उस कवरिंग का नाम होता है माइलिन शीथ। ये किसी भी तरीके की इंजरी से भी बचाने का काम करती है। तो एक्सॉन ही वो चीज़ होती है जो सबसे ज़्यादा सूचनाओं को लाने ले जाने का काम करती है। अब ये चीज़ हमने जानी क्यों? क्योंकि अगर हम इस इंजरी को समझेंगे नहीं, क्योंकि ये बहुत बड़ा एक कॉम्पैक्ट चीज़ हो गई कि सबसे एक मोटी नर्व है, उसके ऊपर भी एक कवरिंग है, उसके अंदर भी बहुत सारे बंडल्स हैं, उन बंडल के अंदर भी एक छोटा फाइबर है। तो अगर इस डायग्राम से जो क्रॉस सेक्शन है नर्व का, अगर हम ये बात नहीं समझेंगे तो हमें पता नहीं चलेगा कि नर्व की इंजरी हमारी कितनी गंभीर है। इसी को समझने के लिए क्लासिफिकेशंस बनाए जाते हैं जिसमें हम नर्व की इंजरी की गंभीरता को समझ सकते हैं, हमें क्या आउटकम मिलेगा, क्या हमारी नस ठीक हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। तो सिंप्लिसिटी के हिसाब से दो क्लासिफिकेशंस हैं जिसमें भी हम सिंपल वाले को समझने के लिए रखेंगे, जिसको बोलते हैं सेडन क्लासिफिकेशन, जिसके अंदर तीन तरीके की नसों की इंजरी की बात की गई है। सबसे पहली को बोला जाता है न्यूरोप्रैक्सिया। न्यूरोप्रैक्सिया का मतलब है कि नस के ऊपर दबाव पड़ गया। जैसे हम पैर पे पैर रखने की बात कर रहे थे, इसी प्रकार से अगर किसी जगह नस के ऊपर लगातार दबाव है, नस दबी हुई है, तो उसमें सूचनाओं का जो आदान प्रदान होता है टेम्पररीली वो स्टॉप हो जाता है, रुक जाता है। तो वो नस अपना काम करना बंद कर देती है, जो फंक्शन उसका काम होता है वो फंक्शन करना बंद कर देती है। तो उसका एक पॉपुलर एग्जाम्पल है कि जैसे अगर कोई ड्रिंक करके रात में सो जाए और उसका हाथ इस प्रकार से रखा रह जाए तो उसको हम बोलते हैं सैटरडे नाइट पैल्सी, क्योंकि जब यहाँ पे जो नस जा रही होती है वो दब जाती है और उससे रिस्ट ड्रॉप हो जाती है, जिसको बोलते हैं रेडियल नर्व की इंजरी, जिससे रिस्ट ड्रॉप हो गई है। तो ये न्यूरोप्रैक्सिया का उदाहरण है और इस नर्व की रिकवरी के चांसेस सबसे ज़्यादा अच्छे होते हैं क्योंकि इसने कुछ भी काटा पीटा नहीं है, सिर्फ नस के ऊपर दबाव पड़ा है। जो दबाव धीरे धीरे टाइम के साथ दोबारा उसके अंदर जो सूचनाओं का आदान प्रदान होता है वो आना शुरू हो जाता है। इसको कुछ मंथ्स भी लगते हैं, लगभग दो तीन चार महीने भी लग जाते हैं, डिपेंडिंग अपॉन कि कितनी सिवियरिटी के साथ में ये कंप्रेशन पड़ा था। ऐसे और भी एग्जाम्पल्स होते हैं जिसमें इस प्रकार की इंजरी होती है। ये सबसे सिंपलेस्ट तरीके की इंजरी हो गई। जैसे दूसरे नंबर की इंजरी की बात करते हैं, उसको बोलते हैं एक्सॉन टेमेसिस। तो हमने बात की थी कि एक्सॉन वो सबसे छोटा फाइबर है जो सूचनाओं को ले जाता है। अगर ये एक्सॉन ही किसी वजह से क्रश हो जाएं, कट जाएं, किसी फ्रैक्चर के बीच में इलझ जाएं, कोई चोट लग जाए, तो जो सूचनाओं का आदान प्रदान तो रुक ही जाएगा। वो नस जो काम करती है वो काम करना बंद कर देगी, चाहे हाथों में रिस्ट ड्रॉप होना हो या क्लॉइंग ऑफ फिंगर्स होना हो, पैरों के अंदर फुट ड्रॉप का होना हो, ऐसी बहुत सारी इंजरीज, बहुत सारे काम रुक जाएंगे। क्या ये ठीक हो सकते हैं?
यस, एक्सॉन के अंदर एक पॉसिबिलिटी होती है कि वो दोबारा से रीजनरेट हो सकता है और रीजनरेट होके ये वन मिलीमीटर पर डे की स्पीड के साथ साथ दोबारा से बनना शुरू हो जाता है। ऑल दो परफेक्ट फंक्शन आएगा नहीं आएगा नहीं कहा जा सकता, क्योंकि वो डिपेंड करता है कि कितने एक्सॉन्स बन रहे हैं दोबारा और वापस पुराने कनेक्शन से सही से जुड़ पा रहे हैं। तो वो डिपेंड करेगा कितनी ज़्यादा ख़राब इंजरी है। तो इसे मोटे तौर पे वन इंच नर्व यानी एक्सॉन दोबारा बन जाता है। यानी अगर कोई नस यहाँ पे दबी है और यहाँ का फंक्शन आना रुका है तो यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है, अगर सपोज करिए कि वो पाँच इंच का है तो पाँच महीने लगेंगे उसको और कुछ थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम मिला के देखेंगे तब जाके वो इंजरी वापस आती है, ठीक होती है। तो इसमें कई बार सर्जरी की ज़रूरत नहीं पड़ती। कितनी ये इंजरी है या नहीं है इसका पता लगाने का तरीका होता है, कुछ टेस्ट होते हैं नसों के, एक एनसीवी होता है और एक ईएमजी नर्व कंडक्शन वेलोसिटी, दूसरा होता है इलेक्ट्रोमायोग्राफी, जिनसे कि ये पता लगता है, उसके अलग-अलग सिग्नल्स होते हैं जिनको डॉक्टर्स देख के पता लगाने की कोशिश करते हैं कि कितनी गंभीर चोट है। तो ये चीज़ ठीक होने के चांसेस फेयर होते हैं। तीसरी प्रकार की जो इंजरी की हम बात करें वो सबसे ख़राब है, जिसको बोलते हैं न्यूरोटिमेसिस। न्यूरोटिमेसिस का मतलब पूरी की पूरी नस कट गई है और नस कटने के बाद पूरा कंप्लीट जो भी मैसेज जा रहा था, एक्सॉन्स भी कट गए हैं, सारे के सारे जितनी भी लेयर्स की बात की जाए, पूरी नर्व की, एपिन्यूरियम की, एंडोन्यूरियम, पेरीन्यूरियम, सारी की सारी चीज़ें कट गई हैं। यहाँ कोई रिकवरी बिना सर्जरी के पॉसिबल ही नहीं है। तो सही टाइमिंग में हो, उसके भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। पर ये बात सबसे इंपॉर्टेंट है कि इतनी गंभीर नस की चोट बिना सर्जरी के ठीक नहीं हो सकती है और जितना डिले होगा उतने ही उसके अंदर आउटकम आने के चांसेस कम होते हैं। तो इस प्रकार की जो इंजरीज होती हैं वहाँ पे सर्जरी ही एक आउटकम देने की चीज़ होती है। उसके बाद भी कितना अच्छा आउटकम आएगा इसके बारे में कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि वो डिपेंड करेगा कितनी सिवियरिटी के साथ किस पार्ट की नस गई है, उसका क्या-क्या फंक्शन था, तो उसके अंदर ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। तो इसी क्लासिफिकेशन से समझा जाता है कि हमारी नस अगर दबी है, कटी है, तो क्या वो ठीक हो सकती है, नहीं हो सकती है। वो इस क्लासिफिकेशन से समझा जाता है कि कौन सी ग्रेड में है। उनको पता लगाने के टेस्ट हैं इलेक्ट्रोमायोग्राफी और नर्व कंडक्शन वेलोसिटी। उसके अलावा एक और टेस्ट होता है, टिनल्स टेस्ट होता है। तो टिनल्स टेस्ट में एक तरीके से टैप किया जाता है कि नस जहां आखिरी जगह ख़त्म होती है वहां से पीछे की तरफ वापस जाते हैं, जहां तक नस वापस बननी शुरू हो जाती है वहां पे टैप करने से एकदम से करंट जैसा लगता है। तो उससे हमें आइडिया लगता है कि ये नस ठीक भी हो रही है या नहीं हो रही है। तो वो कुछ टाइम के बाद टिनल्स टेस्ट पॉजिटिव आता है, तो हम हर बार उसको ये चेक करने की कोशिश करते हैं कि प्रोग्रेशन कैसा हो रहा है टिनल्स टेस्ट का। तो इस प्रकार से ये जो नसों की इंजरीज होती है, नर्व इंजरी होती है, इनको इस क्लासिफिकेशन, इन टेस्ट के द्वारा जाना, समझा और ट्रीट किया जाता है। Thank you.